Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे सर्दी ज़ुकाम के तीसरे मेडिसिन के बारे में। ये दवा बहुत ही अच्छा काम करता है और क्लिनिक में बहुत ही कॉमनली प्रिस्क्राइब्ड होता है। दोस्तों, ये भी एक होम्योपैथी दवा है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। दोस्तों, इस दवा का नाम है Antim Tart 30। ये दवा सर्दी ज़ुकाम के सेकेंड फेज़ में यूज़ होता है। सर्दी ज़ुकाम लगने के दो तीन दिन बाद जब सर्दी गले में बैठ जाता है तब ये रेमेडी प्रिस्क्राइब किया जाता है। गले में बहुत ही खराश रहता है, बहुत ज़्यादा खांसी होता है, कफ गले में बैठ जाता है, बहुत ज़्यादा खांसने के बाद भी कफ नहीं निकलता, बहुत ज़ोर ज़ोर से खांसने के बाद थोड़ा कफ निकलता है, उसके बाद थोड़ा आराम मिलता है। ऐसे केस में ये दवा बहुत ही अच्छा काम करता है। स्टिकी स्पुटम गले में अटक जाता है, इसीलिए बहुत ज़्यादा खांसी होता है। वो स्पुटम को ये दवा लिक्विफाई करने में बहुत ही मदद करता है। ये दवा लेने के बाद तुरंत आराम मिलता है और और भी अच्छे रिजल्ट्स के लिए इस दवा के साथ गर्म पानी से गार्गल भी कीजिएगा तो बहुत जल्दी सर्दी ज़ुकाम ठीक हो जाएगा। अगर वैक्सीन लेने के बाद सर्दी और ज़ुकाम हो तो मैं आँख बंद करके ये दवा प्रिस्क्राइब करता हूँ और हर वक्त काम आता है। अगर इस दवा को ठीक टाइम पे एक्यूरेटली डोज में लिया जाए तो ये दवा कभी भी फेल नहीं करता। दोस्तों, डिस्कशन को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है। इस वीडियो का मोटो है हेल्थ एडुकेशन को आम आदमी तक पहुंचाना। मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ कमेंट करें हेल्थ एडुकेशन फॉर ऑल और नीचे आपका नाम भी लिख दीजिएगा। सिर्फ इतना हेल्प चाहिए आप लोगों से, प्लीज़ ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अब हम बात करेंगे इस मेडिसिन के डोजेस के बारे में। इस मेडिसिन को दो बूंद दिन में दो बार चार दिन के लिए ये इस दवा को लीजिएगा। दो बूंद सुबह ब्रेकफास्ट के बाद और दो बूंद रात को डिनर के बाद, मतलब कुछ खाने के बाद ही इस दवा को लीजिएगा। अगर आप स्मोकर हैं तो मेडिसिन लेने के बाद आधे घंटे तक स्मोकिंग को अवॉइड कीजिएगा। दोस्तों, इस दवा का डोज भी वेट के अनुसार वैरी करता है, लेकिन मैंने इस वीडियो में बहुत ही कॉमन डोज दिया हुआ है जो किसी भी एज ग्रुप में किसी भी वेट में काम करेगा। अगर आपको पर्सनलाइज्ड डोज चाहिए तो आपका उम्र, आपका हाइट और आपका वेट नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं रिप्लाई में आपका पर्सनलाइज्ड डोज बोल दूंगा। ये दवाई कोई भी लोकल होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। अगर आपके लोकल होम्योपैथिक स्टोर आपके वहाँ पे ना हो या होम्योपैथी स्टोर में ये दवा ना मिले तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आप डायरेक्टली ऑनलाइन बाय कर सकते हैं।